असलाम अलेकुम स्टूडेंज्स, आज मैं आपको सिखाँगी Caterpillar Formula for Conversion of Kilometer to Meter, Meter to centimeter and centimeter to millimeter बिकिस Maths में स्टूडेंज्स अक्सर Confuse हो जाते हैं इस Conversion को लेकर कि Kilometer को Meter यह Meter को Kilometer में वापस Reverse Care में Convert करने के लिए क्या करना पड़ता है और इसी confusion में अक्सल questions घलत कर देते हैं तो आज मैं आपको जिखाऊंगी caterpillar formula बहुत ही आसान और helpful होगा बहुत छोड़ी सी वीडियो है स्सक्राइब ही झाल कर दो को जा है झाल झाल कर्ग डेंट करें दित झाल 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 सिर्फ ये छोटा सा आसान सा रूल है कि अगर किलो मीटर को मीटर, सेंटी मीटर या मिली मीटर में करना है तो हम descending to ascending का रूल फॉलो करेंगे और multiply कर देंगे जब के मिली मीटर को सेंटी मीटर, मीटर या किलो मीटर में करने के लिए हम 10, 100 या 1000 उसी तरह उही नमर से हम डिवाइट करेंगे और ascending से descending का रूल फॉलो करेंगे बहुत छोडी सी और हल्पूल वीडियो है और ये या यूप इस वी कर देए एंगे लूपनेधने कर देए लेग्वाप्ट ओ इस कर देए बहुत कर देए रहन आ जा कि लिए टेए यू टिए टेंगे लिए यू लेगे लेग्टिश आ तरह जी तो